आज हम लोग सीखेंगे कि कैसे दशमलव संख्याओं का घनमूल ज्ञात करते हैं। इसके पहले हम लोग कोई भी संख्या दी होती थी जो दशमलव के रूप में नहीं लिखी होती थी, चाहे वो कोई पूर्णांक हो, चाहे वो कोई भिन्न संख्या हो, अर्थात परिमेय संख्या के रूप में कोई संख्या लिखी गई हो, तो उसका घनमूल निकालना हम लोगों ने सीख लिया है। उसके बाद हमें अब ऐसी संख्याओं का घनमूल निकालना है जो दशमलव के रूप में व्यक्त की गई हो। तो आपके अभ्यास तीन सी में एक एक्सरसाइज, इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर टू है, जिसमें लिखा गया है कि दशमलव संख्याओं का घनमूल ज्ञात करिए। तो पहला दिया है एक दशमलव तीन तीन एक। पहला क्या दिया हुआ है? एक दशमलव तीन तीन एक का घनमूल हमें निकालना है। तो इसका घनमूल का मतलब क्या होगा बेटा? घनमूल के चिन्ह में इसको ऐसे लिख लेना है, one point three three one, इसको ऐसे क्या कर लेना है, लिख लेना है। अब हम लोग सिंपल सा काम करेंगे, क्योंकि परिमेय संख्याओं का घनमूल निकालना हमने सीख लिया है, इसलिए इस दशमलव को हम लोग हटाएंगे। तो इस दशमलव को हटाने का नियम क्या है कि उस दशमलव के प्लेस पर डिनोमिनेटर में या हर में इस दशमलव के प्लेस पर हम लोग क्या रख देंगे, एक। उसके बाद कितने अंक हैं, एक दो तीन, जितने अंक हैं उतने जीरो यहां रख देंगे। बोलो ये बात समझ आई कि नहीं आ गई? ये बात पूरी तरह से समझ में आ गई। अगर हम लोग ऐसा कर देते हैं, हमेशा ध्यान रखो कि दशमलव के स्थान पर हर में एक लिखना है और उसके आगे जितने अंक हैं उतने जीरोज एक के आगे बढ़ा देना है। और इस तरह करते हुए हम क्या कर लेंगे, दशमलव को हटा देंगे। अब 1331 को हम लोग अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ेंगे। तो 1331 को जब अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ेंगे, ये आएगा ग्यारह गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह बटे एक हजार को अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ेंगे, इसको लिखा जा सकता है दस गुणे दस गुणे दस। घनमूल का मतलब यह होता है कि प्रत्येक संख्या का त्रिक बनना चाहिए। तो यहाँ अगर देखो तो ग्यारह का भी त्रिक बना है, यहाँ देखो तो दस का भी त्रिक बना है। तो प्यारे बच्चों इसका जो घनमूल होगा वो हो जाएगा ग्यारह बटे दस। ये हो गया आंसर। इस प्रश्न के आंसर में बेसिकली क्या था, आंसर क्या था, ग्यारह बटे दस। तो ग्यारह बटे दस को अगर दशमलव के रूप में बदलोगे तो क्या लिखोगे, एक जीरो का मतलब दाएं से, दाएं से एक अंक के बाद दशमलव लगा दीजिए, तो इसका आंसर हो जाएगा एक दशमलव एक। आई बात की नहीं समझ आ गई? नेक्स्ट जो संख्या है दशमलव संख्या बयालीस दशमलव आठ सात पांच, बयालीस दशमलव आठ सात पांच, forty two point eight seven five का घनमूल हमें निकालना है। तो अगेन इसको हम लोग किस चिन्ह में लिखेंगे? उसी तरह के पुराने चिन्ह में घनमूल का चिन्ह लगाया और इसमें लिख दिया बयालीस दशमलव आठ सात पांच। अगला कार्यक्रम क्या होगा? इस दशमलव को हम लोग हटाएंगे तो क्या करना होगा? इस दशमलव के प्लेस पर हमने हटा के लिख दिया, इस दशमलव के प्लेस पर वन लिखेंगे। उसके बाद कितने जीरोज हैं? एक, कितने अंक हैं? एक, दो, तीन, तो तीन जीरोज लगाएंगे, तो एक के आगे तीन जीरोज हमने लगा दिया। अब देखो पुनः जब इनको हम लोग अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ेंगे, इसको जब हम लोग पुनः अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ेंगे तो ये संख्या पांच गुणे पांच गुणे पांच गुणे सात गुणे सात गुणे सात से विभाजित हो जाएगी। मतलब इसका जो अभाज्य गुणनखंड है वो पांच गुणे पांच गुणे पांच गुणे तीन सात गुणे सात गुणे सात होगा, और हर का करोगे तो दस गुणे दस गुणे क्या होगा? दस होगा। हुआ। अब हम लोग क्या करेंगे? त्रिक बनाएंगे, तो ये त्रिक बन गया पांच का, ये त्रिक बन गया सात का, ये त्रिक बन गया दस का। तो घनमूल चिन्ह जब हटाएंगे तो प्रत्येक त्रिक से एक एक अंक लिख करके घनमूल चिन्ह को हटा दिया। अब ये कितना आया? सात पचे पैंतीस बटे दस। अब नीचे एक शून्य है तो दाहिने से एक अंक के बाद क्या लग जाएगा? दशमलव। ये संख्या हो जाएगी तीन दशमलव पांच, जो इस संख्या का क्या है? घनमूल। अब देखो बेटा अगला जो क्वेश्चन है इसका तीसरा है चौवन दशमलव आठ सात दो। क्या है? चौवन दशमलव आठ सात दो का घनमूल निकालना। तो इसका घनमूल कैसे निकलेगा? घन के चिन्ह, घनमूल के चिन्ह में लगाओ इसको, five four point eight seven two. अगला क्या काम करना होगा? दशमलव को हटाना होगा। कैसे हटेगा? दशमलव को हटा करके हर में क्या लिखेंगे? इस दशमलव के स्थान पर वन और जितने अंक है उतने जीरो। अब जब इसको तोड़ोगे तो कैसे बनेगा इसका खंड? दो गुणे दो गुणे दो, ठीक है, दो से ये संख्या ऊपर वाली तीन बार कटेगा, उसके बाद जो संख्या आएगी वो उन्नीस से कटेगा। किससे कटेगा? उन्नीस से, अर्थात उन्नीस गुणे उन्नीस गुणे उन्नीस तीन बार में कटेगा। और नीचे एक हजार को तो आप लोग दस गुणे दस गुणे दस लिख ही लोगे। अब देखो ये त्रिक बन गया तीन तीन का, बन गया कि नहीं बन गया? तो घनमूल चिन्ह हटाते हटाते समय इस त्रिक के प्लेस पर एक अंक, इस त्रिक के प्लेस पर एक अंक और इस त्रिक के प्लेस पर एक अंक लिख देंगे। अभी ये कितना हो गया? उन्नीस दूना अड़तीस बट्टे दस। अड़तीस बटे दस हुआ। अब अड़तीस बटे दस का मतलब क्या हुआ? एक ज़ीरो है तो एक अंक पर दशमलव, तीन दशमलव आठ। इसका क्या हो गया? आंसर। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है चौहत्तर दशमलव ज़ीरो, सॉरी, चौहत्तर दशमलव शून्य आठ आठ। चौहत्तर दशमलव शून्य आठ आठ का अब हम लोगों को घनमूल निकालना है। तो सेम प्रोसेस, इसको घनमूल के चिन्ह में रखिए। चौहत्तर दशमलव ज़ीरो आठ आठ हमने रख दिया। अगला कार्यक्रम, अगला और क्या है? इस डेसिमल को हटाओ बेटा। इस डेसिमल के नीचे डिनोमिनेटर में वन लिखो। कितने अंक? एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, ज़ीरो लगा दिया। ऊपर वाले से दशमलव क्या कर दिया? हटा दिया। अब हम लोग क्या करेंगे? खंड करेंगे। इसका क्या खंड करेंगे? खंड करेंगे। तो कैसे होगा? पहले यह संख्या दो से कटेगी और दो से तीन बार कटेगी, फिर यह संख्या तीन से कटेगी, तीन से भी तीन बार में कटेगी, फिर यह संख्या सात से कटेगी। ये हो गया इसका अभाज्य गुणनखंड। और नीचे का क्या हुआ? एक हज़ार का दस गुणे दस गुणे दस। त्रिक बनाओ बेटा, दो का बना, तीन का बना, सात का बना, दस का बना। इसे बाहर करो तो एक बार दो बाहर आएगा, एक बार तीन बाहर आएगा, एक बार सात आएगा, बट्टे दस। तीन सते इक्कीस और इक्कीस दूना बयालीस, या तीन दूना छह छह सते बयालीस। ये कितना हो गया? फोर्टी टू बाई टेन। एक प्लेस पर डेसिमल लगेगा तो आंसर आ जाएगा फोर पॉइंट टू। अब आते हैं फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट में क्या है? 5.832 का घनमूल हमें निकालना। इसका घनमूल निकालने के लिए हमें क्या करना होगा? सेम प्रोसेस जैसा पहले किया है 5.832। ओके, अभी क्या करना है? डेसिमल हटाओ। इस डेसिमल के लिए डिनोमिनेटर में वन लिखो, एक दो तीन, तीन जीरो लिखोगे, ऊपर बिना डेसिमल के संख्या हो जाएगी। हो गई? ऊपर का खंड करोगे, ऊपर का खंड करोगे तो क्या मिलेगा? दो गुणे दो गुणे दो मिल गया। दो से ये तीन बार में कटेगा, फिर ये तीन से कटेगा, तीन से भी तीन बार में कटेगा। कितने बार में कटेगा? अब फिर एक तीन का तीन बार में कटेगा, मतलब तीन से कुल ये छह बार में संख्या कटेगी। भाई नीचे तो एक हज़ार हमेशा आ रहा, दस गुणे दस गुणे दस। अब प्रत्येक त्रिक से एक बाहर निकालो, इस दो के त्रिक से एक दो बाहर निकाल लिया, इस तीन के त्रिक से एक तीन बाहर निकाल लिया, अगले तीन के त्रिक से एक तीन और बाहर निकाल लिया, बटे दस। कितना हो गया? तीन त्रिक का नौ दुना अट्ठारह बटे दस। एक अंक पे ज़ीरो डिनोमिनेटर में, तो जब ये हटाएँगे तो लिखेंगे एक दशमलव आठ। ये हो गया इसका answer. Now the next question is zero point zero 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 seven two nine का हमें निकालना है घनमूल। इसका घनमूल लिखेंगे तो इस संख्या को भी घनमूल के चिन्ह में रखेंगे। Zero point zero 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 seven two nine. अगला वर्क डेसिमल को हटाना। तो इस डेसिमल को हटाने के लिए डेसिमल के स्थान पर एक और जितने अंक कितने, एक दो तीन चार पाँच छह, एक दो तीन चार पाँच छह, उतने ज़ीरो। ऊपर से दशमलव हट गया, ऊपर से दशमलव हटेगा तो ये संख्या के पहले तीन ज़ीरो आएगी, इसका कोई मतलब नहीं है, केवल संख्या लिखी जाएगी सात सौ उनतीस। अब इसको तोड़ो, तो जब इसको तोड़ोगे तो ये कटेगा तीन से, तीन गुड़े तीन गुड़े तीन गुड़े तीन गुड़े तीन गुड़े तीन, ठीक। अब इसको काटो तो ये छह जीरोज हैं, तीन जीरोज था तो तीन बार टेन आया था, छह जीरोज है तो छह बार टेन आएगा। दस गुड़े दस गुड़े दस गुड़े दस गुड़े दस गुड़े दस, गुणा करोगे तो एक का गुणा सब में एक में करोगे एक ही होगा, एक दो तीन चार पांच छह, छह जीरो आ जाएँगे। बेटा एक त्रिक यहाँ बना, एक त्रिक यहाँ बना, एक त्रिक यहाँ बना, एक त्रिक यहाँ बना, सारे त्रिक से एक एक भाई साहब को पकड़ लाओ। दस गुड़े दस, ये कितना हो गया, तीन त्रिक का नौ और दस दहियाम सौ, दो जीरोज है तो यहाँ से दो अंक पे दशमलव लगेगा, तो अंक यहाँ पे एक ही दिख रहा है तो इसके पहले कोई अंक नहीं है तो एक जीरो बढ़ा लीजिए, यहाँ पे दशमलव लगा दीजिए, ये दशमलव स्पष्ट दिखाई दे इसलिए जीरो पॉइंट जीरो नाइन इसका क्या कर लीजिए आंसर। क्वेश्चन नंबर तीन लिखा गया है twenty seven by sixty four का घनमूल। बताओ इसका घनमूल क्या होता है, फटाफट बताओ। ये इसके चार आंसर दिए हैं, इसके चार आंसर दिए हैं, इसका घनमूल निकालोगे तो कैसे करोगे, twenty seven by sixty four, और जब इसका खंड करोगे तो ये होगा सत्ताईस को लिखोगे तीन गुणे तीन गुणे तीन और चौसठ को लिखोगे चार गुणे चार गुणे चार, तो ये होगा घनमूल से बाहर निकालोगे तीन बट्टे चार, इसका हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार ये कहता है तीन सही तीन बटे आठ का घनमूल बताओ, इसका घनमूल बताना है। तो इसका घनमूल का मतलब क्या हो गया, इसको लिख दो घनमूल के चिन्ह में तीन सही तीन बटे आठ को लिख दिया घनमूल के चिन्ह में। अब इसको पहले सही करो, आठ त्रिक चौबीस और चौबीस में तीन जोड़ोगे तो ये हो गया सत्ताईस बटे आठ। तो यहाँ पर क्या हो गया? सत्ताईस को लिखोगे तीन गुड़े तीन गुड़े तीन और अट्ठाईस को लिखोगे दो गुड़े दो गुड़े दो। इस घनमूल चिन्ह से बाहर करोगे तो प्रत्येक त्रिक के जगह एक बार निकलेगा तो इसका आंसर हो जाएगा तीन बटे दो। तो अगर पहले का आंसर देखा जाए तो पहले का थ्री बाई फोर आया है तो ये ऑप्शन में सेकंड आंसर आपका क्या है? सही है। और चौथे में तीन बट्टे दो आया है तो तीन बट्टे दो का मतलब ये हो गया कि आप इसको बदल दीजिए किसमें? मिक्स्ड मतलब मिश्रित भिन्न में बदल दीजिए। तो दो से भाग दोगे, दो एकाएम दो, एक हासिल, अकैरी, उधार, घट गया। तो इसको जब भिन्न में बदलोगे, मिक्स भिन्न में मतलब मिश्रित भिन्न में बदलोगे तो हो जाएगा एक सही एक बट, एक सही एक बट्टे दो। और ये आपके ऑप्शन में थर्ड आंसर दे रखा है तो थर्ड वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। पांचवा है point zero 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 आठ का घनमूल निकालना है। इसका घनमूल जब निकालोगे तो इसको लिखोगे बराबर कितना? घनमूल बराबर point zero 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 आठ। अब आपका काम क्या है? दशमलव चिन्ह को हटाना। तो दशमलव चिन्ह के नीचे क्या लिखोगे? एक, और उसके बाद जितनी संख्या कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह जीरो बढ़ाओगे। छह जीरो हमने क्या कर दिया? बढ़ा दिया। और ऊपर क्या कर दिया? जब ये दशमलव हटाए तो ये सब पहले दशमलव के बाद सब जीरो जितने थे गायब, कितना होगा? आठ बट्टे इतना। अब इसका खंड करोगे, अब आज खंड करोगे तो आठ का खंड होगा दो गुणे दो गुणे दो, और नीचे का खंड होगा दस गुणे दस गुणे दस गुणे दस गुणे दस गुणे दस। तो ये हो जाएगा कितना? दो बट्टे दस गुणे दस। तो ये हो जाएगा कितना? अरे सॉरी, इसको जब बाहर निकाल लिया तो ये चिन्ह क्या हो गया? हट गया। ये चिन्ह यहाँ से क्या कर जाएगा? हट जाएगा। इसका आंसर कितना हो गया? दो बट्टे सौ। और दो बट्टे सौ का मतलब कितना हुआ? दाहिने तरफ से दो अंक पे दशमलव, तो एक अंक ये हो गया, इसके बाद अगला अंक नहीं है तो जीरो बढ़ाएंगे और यहाँ दशमलव लगाएंगे। दो अंक पे दशमलव लग गया और एक जीरो यहाँ और लगा देंगे, तो इसका आंसर हो गया दशमलव जीरो टू। अगर दशमलव जीरो टू आंसर के रूप में देखा जाए तो इस क्वेश्चन का ये जो आंसर होगा वो इसका सेकंड पार्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके बुक में लिखा है, एक घनाकार कंपोस्ट खाद है, ये गड्ढे का आयतन है। गाँव में क्या होता है, कंपोस्ट खाद। कंपोस्ट खाद का मतलब जैसे गोबर वोबर की खाद रखने के लिए एक घनाकार गड्ढा बना करके और उसमें क्या कर देते हैं, गोबर डाल देते हैं। कुछ दिन में वो सड़ के क्या बन जाता है, खाद बन जाता है। तो जो गड, जो गड्ढा बना है वो घनाकार है, घनाकार, घनाकार कंपोस्ट खाद के गड्ढे का आयतन दे रखा है तेरह दशमलव आठ दो चार मीटर क्यूब। तो कहता है उस गड्ढे की गहराई बताओ। तो घनाकार जो आकृति होती है वो घनाकार आकृति ऐसी होती है कि जिसमें उसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सब बराबर होती है। ठीक है, मतलब अगर ये घनाकार गड्ढा बनाया गया है, इसकी जो लंबाई है वो भी अगर मान लो ए है, चौड़ाई भी ए है, ये जो ऊंचाई होगी वो भी ए होगी। और आप लोगों ने पढ़ा है पिछले क्लासेस में कि किसी भी घनाकार बर्तन का या गड्ढे का जो आयतन होता है वह ए पर तीन घात होता है। जो आयतन होता है वो किसके बराबर होता है, ए पर तीन घात। तो यहाँ पर भी तो लिखा गया है घनाकार कंपोस्ट खाद के गड्ढे का आयतन। तो जब आकृति आपकी घनाकार हो गई तो घनाकार वाला फार्मूला लगाएँगे। तो मान लो अगर उस गड्ढे की एक भुजा ए हो तो उसका आयतन ए क्यूब हो जाएगा और ये लिख दिया जाएगा तेरह दशमलव आठ दो चार लिख दिया गया। अब ए पे तीन घात की वैल्यू ये आई, तो ए की वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ पे तीन है तो इसको इधर ले जाओगे तो इसका क्या निकल जाएगा, घनमूल तेरह दशमलव आठ दो चार का घनमूल निकालना होगा। तो अब ये कैसे निकलेगा, वही चीज दशमलव हटा दीजिए, तो दशमलव के नीचे एक लिखिए, उसके जितने अंक हैं उसके बाद क्या लिखिए, जीरो लिखिए। अब देखो हम लोग तेरह हजार आठ सौ चौबीस का क्या बनाएँगे, अभाज्य गुणनखंड बनाएँगे। तो ये कैसे बनेगा, पहले दो से काटो, दो छह के बारह, दो नौ अठारह, दो एक कायम दो, दो दूना चार, पुनः दो से कटेगा, दो तिया छह, दो चौका आठ, दो पचे दस, दो छक्के बारह, फिर ये दो से कटेगा, दो एकाएम दो, दो सत्ते चौदह, दो दूना चार, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से कटेगा, दो अट्ठे सोलह, दो छक्के बारह, दो चौके आठ, फिर कटेगा दो चौक आठ, दो तिया छह, दो दूना चार, फिर दो से कटेगा, दो दूनी चार, दो एकाएम दो, दो छक्के बारह, फिर ये दो से कटेगा, तो दो इकाई दो दो अट्ठे सोलह, फिर ये दो से कटेगा, दो पंजे दस, दो चौक आठ, फिर दो से कटेगा, दो दूना चार, दो सत्ते चौदह। तो दो कितनी बार आया? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो कितनी बार आया ये? दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े दो आया। कितनी बार हुआ? एक एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो अभी कितना हुआ? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। अब बेटा लास्ट में सत्ताईस बचा हुआ है, तो सत्ताईस होता है किस, सत्ताईस तीन से तीन बार में कटेगा, तीन गुड़े तीन गुड़े तीन, और बट्टे क्या होगा? दस गुड़े दस गुड़े दस, ऐसा हो गया। अब प्रत्येक त्रिक से बाहर निकालो, एक त्रिक से ये निकलेगा, एक दो फिर निकलेगा, फिर एक दो निकलेगा, फिर एक तीन निकलेगा, बट्टे एक दस निकलेगा। निकला कि नहीं निकला? तो कितना हुआ? तीन दूना छह दूना बारह दूना चौबीस, ये हो गया चौबीस बट्टे दस, और ये क्या हो गया? दो दशमलव चार मीटर। अर्थात उस घनाकार जो बर्तन है, गड्ढा है, उसकी गहराई कितनी हो गई? दो दशमलव चार मीटर हो गई। वही उसकी लंबाई भी हुई, वही उसकी चौड़ाई भी हुई। लास्ट क्वेश्चन जो दिया है वो दिया है कि एक घनाकार बक्से का आयतन 8000 सेंटीमीटर क्यूब है। लास्ट क्वेश्चन जो है सात नंबर, उसमें कहा रहा है घनाकार, घनाकार बक्से का आयतन कितना दे रखा है? आयतन बराबर 8000 सेंटीमीटर क्यूब। तो 8000 को लिखोगे क्या? तो हमसे पूछा जा रहा है कि उसकी घन की भुजा बताओ। तो अगर घन की भुजा हम लोग ए मान लें तो फिर घनाकार बक्सा है, तो उसका आयतन क्या होगा? ए क्यूब हो जाएगा। और ए क्यूब बराबर कितना हो गया? 8000, या ए की वैल्यू कितनी हो गई? क्यूब रूट ऑफ 8000। हुआ कि नहीं हुआ? अब बेटा इसका जब हम लोग खंड करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे, तो 8 का खंड तो दो गुणे दो गुणे दो होगा, और यहाँ तीन जीरो है, तीन जीरो को लिख सकते हो दस गुणे दस गुणे दस। अब त्रिक से एक एक बाहर निकाल लो तो घनमूल का चिन्ह हट जाएगा। इस तीन बार के जगह एक बार दो, इस तीन बार के दस के जगह एक बार दस, तो दस दूना कितना हो गया? बीस। यही सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर क्या हो गया? घनाकार बक्से की एक भुजा हो गई। भुजा मतलब वही उसकी लंबाई हुई, वही उसकी चौड़ाई हुई और वही उसकी ऊंचाई हो गई। तो इस तरह ये पूरा त्रिसी खत्म हो गया।